जय हिंद बच्चों, कैसे हैं आप लोग? बच्चों आज हम लोग बात करने वाले हैं एनुअल सिस्टम पेपर पैटर्न की। अगर यूनिवर्सिटी एग्जाम की बात करें तो वहां पे साइंस की अगर बात करते हैं तो बीएससी वहां पे मेन पेपर होता है। तो बीएससी का जो एनुअल सिस्टम होता है वहां पे उसका पेपर पैटर्न कैसा होगा, आइए उसकी यहाँ पर बात कर लेते हैं। क्योंकि पेपर की तैयारी करने से पहले, परीक्षा की तैयारी करने से पहले आपको ये तो पता हो कि मेरे कुल कितने पेपर होंगे, एक पेपर कितने नंबर का होगा, प्रैक्टिकल कितने नंबर का होगा। तो इस तरह अगर आपको पता होता है तो आपकी तैयारी करना बहुत ज्यादा आसान हो जाता है। तो आइए उसी की बात कर रहे हैं। तो यहां पर बीएससी को ध्यान रखिएगा, जब वो एनुअल सिस्टम में होता है तो उसको टीडीसी भी कहा जाता है। टी थ्री ईयर, डी से डिग्री और सी से कोर्स, थ्री ईयर डिग्री कोर्स। प्रत्येक विषय में तीन पेपर होंगे और प्रैक्टिकल 50 नंबर का होगा। तो चाहे वो आपका chemistry हो, मैथ्स हो, आपका फिजिक्स हो, आपका जूलॉजी हो, आपका बॉटनी हो, हर एक जो आपका सब्जेक्ट है वो 200 नंबर का होगा। हाँ जी, ध्यान रखिए, 200 मार्क्स का एक सब्जेक्ट होगा। कुल तीन सब्जेक्ट आपके होते हैं हर एक ग्रुप के अंदर। तो वहां पे 600 नंबर का कुल आपको परीक्षा देनी होती है। एक सब्जेक्ट, एक विषय जो है वो 200 नंबर का होगा। उस 200 नंबर को अगर डिवाइड करते हैं तो वहां पर 150 नंबर थ्योरी के होंगे, 50 नंबर प्रैक्टिकल के होंगे। जो 150 नंबर की थ्योरी होगी वो तीन पेपर के रूप में होगी। अब यहाँ पे कंफ्यूजन बिल्कुल नहीं होना है, चाहे वो बॉटनी का हो, चाहे जूलॉजी का हो, चाहे chemistry का हो, फिजिक्स का हो, मैथ्स का हो, हर एक विषय में, हर एक सब्जेक्ट में तीन पेपर होंगे जी, और तीनों पेपर जो है 50-50 नंबर के होंगे। कुल आपके 150 नंबर एक सब्जेक्ट में थ्योरी के, 50 नंबर प्रैक्टिकल के। कुल क्लियर हुआ। तो एक साल में आपके पास होते हैं 600 नंबर में से कमाने का मौका, आप कितने नंबर हासिल कर सकते हैं। हर एक सब्जेक्ट का ये डिवीजन होता है, ये पैटर्न होता है, तीन पेपर और एक प्रैक्टिकल। चलिए आगे बढ़ते हैं। यहां पर आपको यह भी ध्यान रखना है जी कि जो आपका एक पेपर होगा, कोई भी पेपर होगा, वो तीन खंडों में बटा होगा, तीन सेक्शन होंगे उसके। पहला खंड जो होगा वो बहुविकल्पी प्रश्नों वाला होगा। इस खंड में 12 प्रश्न एमसीक्यू पैटर्न में आएंगे जो सारे अनिवार्य होंगे। और यहाँ पे ये डिवीजन दिया हुआ है, आप देख सकते हैं 12 सवाल होंगे, 12 प्रश्न होंगे। एक नंबर का एक, आपको एक सवाल का एक नंबर मिलेगा। तो 12 सवाल अगर आप करते हैं तो यहां पर 12 नंबर आपके हो गए पहले सेक्शन से।
तो खंड ए में आपके बहुविकल्पी प्रश्न होते हैं, जहां पे आपको चार विकल्प या चार ऑप्शंस दिए जाते हैं। क्लियर है आपको? यहाँ पे कोई चॉइस नहीं आएंगी, आपको बारह सवाल होंगे, बारह के बारह ही करने हैं आपको अगर आते हैं। यहाँ पे चॉइस नहीं है, क्लियर कर लीजिए। बारह सवाल हैं, अगर आप कर लेते हैं तो बारह नंबर आपके पक्के हो जाते हैं। विकल्प आपको दिए जाएगा, केवल सही वाले पर निशान लगाना होता है, सही वाले का उत्तर आपको वहां पर लिखना होता है। क्या क्लियर है आपको? तो यहाँ पे आप देख सकते हैं जो दूसरा भाग होगा, दूसरा खंड होगा, दूसरा सेक्शन होगा, उस सेक्शन के अंदर खंड ब के अंदर लघु प्रश्न आएंगे जी, और लघु प्रश्नों वाले इस खंड के अंदर कुल दस सवाल दिए जाएंगे। उनमें से केवल छह सवालों के, छह प्रश्नों के आपको उत्तर देने होंगे। ध्यान रखिएगा, यहाँ पे ध्यान देने वाली बात यह कि लघु उत्तरीय प्रश्न की आपको ये मालूम नहीं होता कितना लिखा जाएगा। कुछ बच्चे दो तीन लाइन में ही इतिश्री कर देते हैं। देखो जी ये गलत है। आपको कोशिश करनी है कि वहां पर आपको पूरा जो एक पेपर होता है आपका आंसर शीट का, हाँ हाँ फिर सुनिए, बिल्कुल सही कह रहे हैं आप, वहां पर जो आपका आंसर शीट का जो पूरा पेज होगा वो कोशिश करनी है आपको पूरा का पूरा उसको भरें, उसको लिखें उसके बारे में। दो तीन लाइन अगर आप देंगे तो आपके नंबरों का वहां पे नुकसान होने वाला है, क्योंकि यहां पे एक लघु उत्तरीय सवाल के तीन नंबर होंगे। क्लियर है? तो आपको दस सवाल आएंगे दूसरे सेक्शन में, जिनमें से केवल छह करने हैं और एक पेज आपको न्यूनतम लिखना होगा। लगभग एक पेज की कोशिश करें, उसमें कंजूसी ना बरतें, तीन के तीन नंबर आपको मिलेंगे। शर्तिया बात है, अगर आप ऐसे लिखते हैं तो। तो छह सवाल हुए जो आपको करने हैं दूसरे सेक्शन में, और तीन नंबर का एक सवाल है, तो कुल मिला के अट्ठारह नंबर हुए आपके दूसरे भाग से, दूसरे खंड से, दूसरे सेक्शन से। पहले से बारह हो चुके हैं, तो इतना तो आपको इनपुट आ ही चुका होगा। कुल मिला के तीस नंबर आपके दो सेक्शन से हो चुके हैं। अब बात करते हैं तीसरे सेक्शन की, जहां बचे हैं आपके और हमारे बीस नंबर छिपे हुए हैं। तो आइए जानते हो बीस नंबर कैसे हमको हासिल करने होंगे। तृतीय खंड, खंड से विस्तृत उत्तरीय प्रश्नों वाला होगा। इस खंड में कुल सात सवाल दिए जाएंगे, जिनमें से कुल चार प्रश्न करना होगा। तो बच्चों ध्यान रखिएगा, तीसरा सेक्शन जो होगा खंड आपका से या सेक्शन सी, उसके अंदर टोटल सात सवाल आएंगे, सेवन क्वेश्चन होंगे। उन सात में से आपको कुल या केवल चार सवाल करने होंगे। सात में से चार मुश्किल तो नहीं है, अगर आपने पढ़ा है तो बड़ा आसान हो जाता है, है ना, बशर्ते आपने पढ़ा हो। तो यहां पे आपको सेक्शन सी में खंड जो तीसरा खंड है, खंड से है, उसमें आपको चार सवाल करने हैं और एक सवाल पांच नंबर का है। तो चार सवाल अगर आप कर लेते हैं तो बीस नंबर आपके खंड जो से है, सेक्शन सी है, उससे हो जाएंगे। तो आपको ये पैटर्न पूरा का पूरा दिमाग में रख लेना है कि किस कैसे आपको किस खंड में तैयारी करनी है। और हाँ, एक चीज और थोड़ी सी रह गई है, स्किप मत कीजिए, पूरी बात सुन लीजिए, तैयारी में काम आएगी। जो आपका यहाँ पे विस्तृत उत्तरी जो ये सवाल होता है सेक्शन सी या खंड से का जो पांच नंबर का है, तो प्रभु कम से कम न्यूनतम दो या दो से ऊपर जाइएगा, टू प्लस पेजेस कीजिएगा। कम से कम तीन सवाल ढाई पेज लेके चलता हूं मैं, दो से ढाई पेज आपको न्यूनतम कम से कम मिनिमम आपको ढाई पेज लिखना है, दो ढाई पेज लिखिएगा कम से कम। इससे ऊपर अगर आपको आता है तो लिखते जाइए, क्योंकि जो शुरू के सवाल होते हैं उससे एग्जामिनर के ऊपर असर पड़ता है। कंजूसी मत कीजिएगा लिखने में, जितना आपको आता है पूरा लिख डालिएगा। ठीक है जी, समय का ध्यान रखिएगा, ये भी ना हो कि एक सवाल में ही पूरा समय निकाल दिया है ना, ऐसा भी मत कीजिएगा कि सर आपने कहा था, है ना। तो ये आपको ध्यान रखना है, तो सब कुछ अच्छा होगा। बिना तनाव के तैयारी कीजिए, इन खंडों इन सेक्शन के हिसाब से तैयारी कीजिए, क्योंकि परेशान होने पैनिक होने से आपका पेपर बिगड़ ही जाएगा, अच्छा तो नहीं होगा। तो उस गैस पेपर जो आने वाले हैं उसके हिसाब से तैयारी कीजिए, उन सवालों को पूरा करने की कोशिश कीजिए, आप बहुत बहुत अच्छे नंबरों से पास होंगे। बस आपको मेहनत करने से पीछे नहीं हटना है। कोई क्या कह रहा है उस पर ध्यान मत दीजिए, अपने आप पर फोकस कीजिए। वैसे दिक्कत आने वाली नहीं है। Best of luck for your next upcoming exam. आपके आने वाली परीक्षाओं के लिए आपको शुभकामनाएं। मेहनत कीजिए, जुड़े रहिए अगले गैस पेपर तक हमारे साथ। जय हिंद।